Hello guys, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में हिंदी के मॉक टेस्ट के संबंध में। तीस प्रश्न है आपके लिए। अगर आप यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, आर ओ आर ओ की तैयारी कर रहे हैं, तो सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है ये। तीस प्रश्न है, देखते हैं आप लोग कितने प्रश्न सही करते हैं। जितने भी प्रश्न सही करिएगा कमेंट करके जरूर बताएगा। पिछला वीडियो अगर आपने मॉक टेस्ट का नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप पिछला वीडियो जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं, देखते हैं प्रश्नों को। पहला प्रश्न हमारा, दीर्घ स्वर कौन सा है? आ, ई, आ, उ। तो दीर्घ स्वर कौन सा है बताइए फटाफट, इसका जवाब क्या होगा? तो आपका ऑप्शन सी सही है, बड़ा आ। आ, ई और उ जो है ये आपके ह्रस्व स्वर हैं। अगला प्रश्न है, दंत से उच्चारित होने वाला व्यंजन कौन सा है? का, दा, रा और चा। तो बताइए फटाफट इसका जवाब क्या होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हिंदी वर्णमाला से जो है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, अगर हिंदी पूछी जा रही है तो दो से तीन अंक जरूर पूछे जाते हैं। तो दंत से उच्चारित होने वाला आपका व्यंजन है दा। देखिए दांत से उच्चारण होता है ता, था, दा, धा, ना, इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतस्थ व्यंजन है का, ला, ला, सा। तो अंतस्थ व्यंजन निम्न में से कौन सा होगा? तो इसका ऑप्शन आपका बी सही है, ला। अगला है संयुक्त व्यंजन निम्न में कौन है? डा, ढ, छ, र। तो संयुक्त व्यंजन कौन सा है? देखिए आपका ऑप्शन सी सही होगा, छा, ठीक है। का प्लस सा ये बराबर होता है छा के, ठीक है, ये आपका संयुक्त व्यंजन है। अगला प्रश्न है, समादर में उपसर्ग है सम, प्रति, वी, उ। समादर में उपसर्ग होगा तो क्या होगा इसका जवाब? समादर में उपसर्ग होगा आपका पहला ऑप्शन ए सही होगा, सम, ठीक है। अगला प्रश्न है, उन्नीस में उपसर्ग होगा उत, उन, उत, उन। तो बताइए देखिए तो क्या होगा इसका? होगा ऑप्शन डी उन। देखिए जो आधी मतलब ये ना के नीचे हलंत लगा हुआ है, ये आपकी आधी ना है। अगला प्रश्न है, संधि विच्छेद वाक जाल का क्या होगा? वात जाल, वाघ जाल, वाख जाल, वाक जाल। तो क्या होगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये संधि विच्छेद। तो क्या जवाब होगा इसका? इसका जवाब है आपका ऑप्शन डी वाक जाल, ठीक है। देखिए हिंदी की बात करें तो वर्णमाला हो गया आपका, संधि विच्छेद हो गया, समास, अनेकार्थी शब्द, रसचंद अलंकार, ये सब पूछा ही जाता है। अगला प्रश्न है संधि पर पयोद। पयोद का कौन सा ऑप्शन जो है संधि के रूप में सही होगा? बताइए कौन सा ऑप्शन, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? पा प्लस योध, पी प्लस योध, पह प्लस योध, पयः प्लस दा। तो कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा? बताइए फटाफट क्या जवाब होगा। इसका जवाब है आपका ऑप्शन डी, पयः प्लस दा। अगला प्रश्न है जगदीश। जगदीश का संधि विच्छेद बताना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको पता ही होगा, एग्जाम में ये काफ़ी बार पूछा गया है। तो बताइए, दो सेकंड का मैं आपको टाइम देता हूँ, दो सेकंड नहीं मतलब दस सेकंड का टाइम देता हूँ, बताइए कौन सा जवाब होगा इसका। जगत प्लस ईस, जगत प्लस ईस, जगत प्लस ईस, जगद प्लस ईस। तो कौन सा ऑप्शन आपके अनुसार सही होगा? इसका जवाब सी सही है, बिल्कुल सही जवाब बहुत से लोगों का होगा, सी ऑप्शन सही है। अगला है चक्रपाणि में समास होगा, कर्म कारक तत्पुरुष समास, अव्ययी भाव बहुब्रीहि समास या द्विगु समास। चक्रपाणि में समास होगा, क्या होगा इसका जवाब? इसका जवाब है आपका बहुब्रीहि समास। चक्र है जिसके हाथ में, यानी विष्णु, ठीक है, तो आपका बहुब्रीहि समास होगा। अगला प्रश्न है, जिस सामासिक शब्द का पूर्व पद संख्या वाचक विशेषण हो कहलाता है द्विगु समास, अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास या कर्मधारय समास। तो देखिए जिसका पहला पद जो है संख्यावाचक होता है क्या होता है? बिल्कुल सही जवाब है द्विगु समास होता है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। अव्ययी भाव समास जिसका पहला पद जो है अव्ययी होता है, जैसे प्रतिदिन, यथा, यथाशक्ति, यथाशक्ति जो होता है, यथा जो होता है वो अव्यय होता है, जो है जो टूटता नहीं है। अगला है द्वंद्व समास। देखिए द्वंद्व समास ऐसा होता है जिसके दोनों पद प्रधान होते हैं और समास विग्रह करने पर जो है बीच में, जैसे माता पिता, माता पिता का जब समास विग्रह करते हैं तो आता है माता और पिता, तो और या अथवा जैसे शब्द आते हैं। कर्मधारय समास जो है पहला पद विशेषण, दूसरा पद विशेष होता है, ठीक है, इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगले जो प्रश्न है विलोम शब्द पर आधारित है। पहला है पुष्ट का विलोम क्या होगा? दुष्ट, क्षीण, प्रकृति, पुरस्कार। पुष्ट मतलब क्या होगा इसका विलोम? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसका जवाब होगा क्षीण। अगला प्रश्न है उन्मूलन, उन्मूलन का क्या होगा विलोम? मिलन, आमूलन, रोपण, निमिलन। उन्मूलन तो ये होगा रोपण। अगला है चिरंतन, इसका क्या होगा? नस्वर, चिंता न करना, चिंता करना, चिता। तो क्या होगा? चिरंतन का जो विलोम है वो होगा नस्वर।
अगला है सदैव। सदैव का पर्याय, सॉरी, विलोम क्या होगा? विरद, विरज, विरल, विरत। सदैव तो ये होगा आपका विरल। सदैव मतलब हमेशा, विरल मतलब कभी कभी। अब बात होगी पर्यायवाची पर। प्रश्न है हमारा, विडौजा जो है, विडौजे का पर्याय कौन है? नक्षत्र, स्वर्ण, बाजी, इंद्र। विडौजा का जो पर्याय है ये आपका होगा भगवान इंद्रदेव। अगला है, अग्नि को यह नहीं कहते हैं वायु सखा कृसानु दहन भानु। अग्नि को यह नहीं कहते हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा? वायु सखा कृसानु दहन भानु, तो भानु नहीं कहा जाता है, वायु सखा कृसान और दहन कहा जाता है अग्नि को। अगला प्रश्न है, जनार्दन का पर्याय है राम, कृष्णा, विष्णु, ब्रह्मा। जनार्दन का पर्याय होगा तो जनार्दन का पर्याय है विष्णु भगवान। ऑप्शन सी सही है। देखिए देख लेते हैं विष्णु जी के कुछ पर्यायवाची। विष्णु जी को नारायण भी कहा जाता है, पुंडरीकाक्ष, चक्रपाणि और चतुर्भुज और जनार्दन भी कहा जाता है। देखिए इंद्रदेव के देख लेते हैं। इंद्रदेव जी को देवराज भी कहते हैं, विडौजा कहते हैं, कौशिक कहते हैं, पुरुहुत कहते हैं, शक्र कहते हैं, पुरंदर कहते हैं, मधवा कहते हैं। ठीक है, अग्नि का देखते हैं। अग्नि के पर्यायवाची हैं कृसानु, अनल, पावक, हुतासन, धनंजय, वैश्वानर। ठीक है, विष्णु के एक बार दोहरा लीजिए। विष्णु जी के नारायण, पुंडरीकाक्ष, चक्रपाणि और चतुर्भुज। ठीक है, इंद्र का विडौजा, कौशिक, पुरुहुत, शक्र, पुरंदर, मधवा, देवराजेंद्र। ठीक है, अग्नि, कृषानु, अनल, पावक, हुतासन, धनंजय, वैश्वानर। अब बात आती है मुहावरे और लोकोक्तियों की। प्रश्न हमारा, खेत रहने का क्या अर्थ है? बच जाना, इज्जत चली जाना, वीरगति मिलना, शत्रु से मुकाबला करना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बताना है आपको। इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब है वीरगति मिलना, शहीद हो जाना। अगला है अवांछित संवाद का अर्थ है सिर खपाना, सिर खाना, सिर नीचा होना, सिर पड़ना। अवांछित संवाद का क्या अर्थ होगा? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इसका ऑप्शन आपका बी सही है, सिर खाना। अगला प्रश्न है, बछिया का ताऊ का क्या अर्थ है? कामचोर व्यक्ति, साहसी व्यक्ति, अत्यधिक मूर्ख व्यक्ति, रौबदार व्यक्ति। बछिया का चाचा, ये होगा अत्यधिक मूर्ख व्यक्ति। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी बतानी है, पूजनीय, संन्यास, पूजनीय, उज्जवल। तो बताना है कौन सा ऑप्शन जो है आपका सही होगा। तो आपका ऑप्शन सी सही है, पूजनीय, इस तरीके से लिखा जाता है, सी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, और उज्जवल जो है किस तरीके से लिखा जाता है इसको आप कमेंट करके बताइएगा। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं तो आपके लिए प्रश्न है ये कि उज्जवल को जो है आप सही शुद्ध वर्तनी लिखकर बताइएगा कमेंट में।
अगला प्रश्न है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। जो बहुत मंद गति से कार्य करता है होगा दीर्घ सूत्री, दीर्घ सूची सत्वर, मंथर या मदक्रांता। तो बहुत मंद गति से कार्य करता है उसे कहते हैं मंथर। जिसे बुढ़ापा ना आए के लिए एक शब्द होगा निर्झर, निर्जर, अजर, अमर। जिसे बुढ़ापा ना आए वो क्या होता है? वो होता है अजर। देखिए, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एक बात मैं आपको गारंटी से कहता हूं कि अगर आप बाल विकास, हिंदी, पर्यावरण अध्ययन और इस बार जो है इंग्लिश की भी बात होगी और हो सकेगा तो मैथ की भी बात होगी, अगर चैनल से जुड़े रहते हैं तो फ्री में कोई भी आपको एक पैसा नहीं पे करना पड़ेगा, आपका जो है अच्छे से तैयारी हो जाएगी। ठीक है, तो जुड़े रहिए चैनल से। हाँ, कुछ जो है जो भी नोट्स होंगे उनको मैं अगर मतलब दूंगा, कॉस्ट रखूंगा तो बहुत ही कम होगी। ये नहीं कि चार हज़ार, पाँच हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये लोग लेते हैं, दस दस हज़ार रुपये लेते हैं। बड़ा लगता है कि यार टीईटी पास करने के लिए दो दो तीन तीन चार चार हज़ार रुपये जो है कोर्स के लिए जा रहे हैं। मैंने तो कभी कोचिंग की ही नहीं और अपना अनुभव, जो मेरा अनुभव है उसी के अनुसार जो है मैं आपको पढ़ाता हूँ। मैं एक सरकारी टीचर हूँ, ठीक है, मेरा मन है मैं पढ़ाता हूँ आपको। कभी वीडियो आते हैं कभी नहीं आते हैं, उसका रीज़न ये होता है कि मेरे पास टाइम नहीं होता है, विद्यालय भी जाना होता है टाइमली जो है, तो टाइम नहीं रहता है। फिर भी जो है मैं आपके लिए समय निकालता हूँ और वीडियो बनाता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है पढ़ाना। प्रश्न है, जो स्त्री के वशीभूत है वो कहलाता है स्त्री प्रेमी, स्त्रैण, स्त्रीयोचित, त्रियावशी। तो ये होता है आपका क्या? स्त्रैण होता है। देखिए, मेरा जो मेनली सब्जेक्ट है, मुझे जो आता है वो इंग्लिश आती है, लेकिन मैं पढ़ा नहीं, पढ़ाता नहीं हूँ क्योंकि इंग्लिश जो है थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। लेकिन जब से मैं बाल विकास पर्यावरण अध्ययन पढ़ा रहा हूँ, लोगों ने काफ़ी अच्छा किया हुआ है। पर्यावरण अध्ययन में तीस में तीस नंबर लेके आए हैं, बाल विकास में से तीस में तीस अंक लेके आने आए हैं। अगला प्रश्न, रसराज। रसराज कौन सा है? शांत रस, योग रस, वीर रस, श्रृंगार रस। तो ये है आपका श्रृंगार रस। और ये जो नंबर लाते हैं आप तीस में से तीस, देखिए मेरा जो है, मेरा केवल यही होता है कि मैं जो है आपको दिशा देता हूँ, बाकी पढ़ते लिखते तो आप ही हैं, वो तो आप ही का सब मेहनत का कमाल होता है। अगला है, शब्द अलंकार का भेद नहीं, अनुप्रास, यमक, श्लेष, उत्प्रेक्षा। वो तो आपकी मेहनत होती है, मैं तो वीडियो डालता रहता हूँ, आप पढ़ते रहते हैं। तो बताइए, शब्द अलंकार का भेद नहीं है तो उत्प्रेक्षा जो है ये अर्थालंकार है। रूपक, उपमा और उत्प्रेक्षा आपके अर्थालंकार हैं। अनुप्रास, यमक, श्लेष और वक्रोक्ति ये आपके शब्दालंकार हैं। अगला है, संदेशिन मधुबन कूप भरे में अलंकार है। रूपक, वक्रोक्ति, अन्योक्ति, अतिशयोक्ति। संदेशिन मधुबन कूप भरे में अलंकार कौन सा होगा? ये होगा आपका अतिशयोक्ति। रोला में मात्राएं कितनी होती हैं? बारह, चौदह, चौबीस, इक्कीस। रोला में मात्राएं होती हैं, बिल्कुल सही जवाब चौबीस होती हैं। चौपाई में सोलह होती हैं, आपको पता ही होगा।
अंतिम प्रश्न है हमारे इस वीडियो का दोस्तों, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और जब तक टेट का एग्जाम होगा ऐसे ही आपको मॉक टेस्ट मिलते रहेंगे, थ्योरेटिकल का पोर्शन मिलता रहेगा। जिस दिन से नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा यूपी टेट का, उस दिन से आपकी तैयारी मान लीजिएगा मिलनी शुरू हो जाएगी। तब तक जो है आपका एक वर्कआउट चल रहा है ऐसे ही। तो रामचंद्रिका के लेखक कौन है? तुलसी, केशव, केशवदास, सूरदास, देवसेन। तो ये है आपके केशवदास जी। बी ऑप्शन आपका यहीं पर सही होता है और यहीं पर हमारा वीडियो समाप्त होता है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you friend, धन्यवाद।